नमस्कार, मैं डॉक्टर गजादान चारण, राजकीय महाविद्यालय सुजानगढ़। हिंदी साहित्य की इस कक्षा में आपका स्वागत, अभिनंदन। आज हम कविवर जयशंकर प्रसाद कृत पेशोला की प्रतिध्वनि कविता, उसके व्याख्या खंड का अध्ययन करेंगे। पेशोला पिछोला जो उदयपुर की झील है, महाराणा प्रताप जहाँ के शासक थे, शौर्य के, अदम्य के साहस के धनी, स्वतंत्रता के अमर पुजारी, और जिन्होंने आज़ादी की इज्जत को बचाने के लिए हिंदुस्तान में आज़ादी के एक अलग अध्याय स्थापित करने वाले महाराणा प्रताप के जीवन से जुड़ी हुई घटना है पेशोला की प्रतिध्वनि। ये कविता जयशंकर प्रसाद का हिंदुस्तान के ऐतिहासिक चरित्रों को लेकर के नई पीढ़ी को वह ऐतिहासिक गौरव की कहानियाँ सुनाने और हमारी परंपराओं का ज्ञान कराने की दृष्टि से लिखी गई एक श्रेष्ठ कविता है। महाराणा प्रताप जैसे चरित्र नायक पर लिखी गई कविता और उसमें वो भाव कि महाराणा के बाद मेवाड़ की गद्दी पर कौन आसीन होगा, कौन हिंदुस्तान की आज़ादी, यहाँ के धर्म, यहाँ के स्वाभिमान की रक्षा करेगा, ये चिंतन महाराणा प्रताप के जहन में उठता है और वहीं से कवि कविता उठाता है। पेशोला की प्रतिध्वनि कविता के सारांश की हम बात करें पृष्ठभूमि के रूप में, तो ये एक आख्यान गीत है। पेशोला की प्रतिध्वनि कविता प्रसाद के लहर काव्य संग्रह से संग्रहित है। इसमें महाराणा प्रताप के अंतिम समय का दृश्य उपस्थित किया गया है। पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में महाराजा उदय सिंह की मृत्यु के बाद महाराणा प्रताप मेवाड़ के सिंहासन पर विराजमान हुए। स्वाधीनता की रक्षा के लिए वे सम्राट अकबर और उनकी सैन्य शक्ति से निरंतर जूझते रहे। अकथनीय कष्टों का सहकर भी स्वतंत्रता की ज्योति को उन्होंने जीवन के अंतिम समय तक आलोकित रखा। वे अरावली पर्वतमालाओं के मध्य सिंह की तरह विचरण करते रहे। अपार कष्ट सहकर भी उनके दुर्दानीय स्वभाव से आत्मसमर्पण नहीं किया। उनके यौवन पर्यंत मुगलों द्वारा मेवाड़ विजय का स्वप्न साकार नहीं हो सका। उनका विश्वास था कि जब तक राजपूत महलों के भोग विलास में तल्लीन नहीं होते तब तक उन्हें कोई पराजित नहीं कर सकता। ये महाराणा प्रताप का विश्वास था, उनका ये भरोसा था। मृत्यु के करीब आने पर उन्हें स्वभावतः भविष्य की चिंता सताने लगी। उनके सामने एक ही प्रश्न चिन्ह था, एक ही बड़ा प्रश्न, यक्ष प्रश्न था कि मेरे बाद क्या होगा। यह चिंता इसलिए भी विशेष रूप से थी कि उन्हें अपने पुत्र अमर सिंह से विशेष आशाएं नहीं थी।
इस आशंका का जन्म एक साधारण सी घटना से हुआ। अमर सिंह पर महाराणा प्रताप ज़्यादा भरोसा नहीं कर पाए। इसका कारण कोई एक छोटी सी घटना कर्नल टोड लिखते हैं कि अमर सिंह एक बार अपने पिता से मिलने पेशोला झील के तट पर आए। उन्हें इस बात का ध्यान ही नहीं रहा कि झोंपड़ी की छत नीची है और उन्हें झुककर चलना चाहिए। परिस्थिति जन्य व्यवहार व्यक्ति नहीं कर सकता तो वो सफलता को प्राप्त नहीं कर सकता है। आपको ये देखना पड़ता है कि परिस्थितियाँ आपके अनुकूल हैं कि प्रतिकूल है, कैसे वातावरण में, कैसे परिवेश में आप हैं, वहाँ के अनुरूप आपका आचरण होना चाहिए। वैसे ही सावधानियाँ, सजगता आपको बरतनी होती है। महाराणा प्रताप किसी झोंपड़ी में है, अमर सिंह उनसे मिलने आते हैं, लेकिन अमर सिंह को ये भान नहीं रहता है कि झोंपड़ी की छत नीची है, मुझे झुक करके चलना चाहिए। और वो जब आते हैं तो उनका सर का जो साफा है वो झोंपड़ी की किसी टहनी में अटक जाता है और अटक करके वो साफा खींचता चला जाता है। इस बात को जब देखते हैं तो महाराणा प्रताप को बड़ी चिंता होती है कि जो व्यक्ति अपने साफे को नहीं संभाल पाया, इस झोंपड़ी के और अपनी लंबाई के बीच में तारतम्य स्थापित नहीं कर पाया, इसको पहले से नहीं समझ पाया, ये व्यक्ति अकबर जैसे और मुगलों की इस चारों तरफ से तनी हुई सत्ता के सामने कैसे अड़ेगा, मेरे मेवाड़ की कैसे रक्षा कर पाएगा। मैंने जिस संकल्प को निभाया है, बप्पा रावल की संतान ने जिस शौर्य को, स्वाभिमान को जिंदा रखा है, उसे अमर सिंह कैसे जिंदा रख सकेगा। ये चिंता उनके मन में आती है और वो <clears throat> पेशोला झील के तट पर अंतिम पौरुषपूर्ण स्वर महाराणा प्रताप का गूंजता है, कौन लेगा भार यह, आज के बाद मेरे इस राज सिंहासन का, मेवाड़ के स्वाभिमान को बचाने का भार कौन लेगा। घोर चुप्पी से युक्त वातावरण में जैसा कोई कह रहा हो कि उनके वीर सैनिकों में कौन ऐसा पराक्रमी योद्धा है जो मेवाड़ की रक्षा का दायित्व वहन करेगा और मेवाड़ को मुगलों की पराधीनता से आजाद कराएगा। वह कौन है जो बाधाओं के सम्मुख धैर्य और साहस के साथ अविचल रहेगा। मेवाड़ के योद्धाओं में वह कौन पराक्रमी वीर है जो आगे आकर यह कहने का साहस करता हो कि मेवाड़ की आज़ादी का शेष दायित्व उनके कंधों पर है। ये समर हमेशा जारी रहेगा, मुगलों के विरुद्ध मेवाड़ की धरती के लोग तने रहेंगे, ये कहने वाला कोई आए, ऐसा महाराणा प्रताप कह रहे हैं। और पेशोला जो झील है उसके पानी के अलावा वहां सुनने वाला कोई नहीं है। तो जयशंकर प्रसाद ये कल्पना करता है कि पेशोला से प्रतिध्वनि आती है, आवाज महाराणा प्रताप बोलते हैं और झील के पानी से फिर से ध्वनि प्रतिबिंबित होकर के, प्रतिध्वनित होकर के उनके पास आती है, बाकी कोई सुनने वाला नहीं है। लेकिन कवि तो कवि होता है, उसकी कल्पना में भी सत्य सत्यता का अंश होता है। पेशोला की प्रतिध्वनि, ये कविता, इसका भावार्थ हम समझते हैं। पृष्ठभूमि आपने देखी, महाराणा प्रताप के जहन की चिंता है और उसी चिंता का जिक्र कवि अपनी कविता में करता है। ये मुक्त छंदी कविता है।
अरुण करुण बिंब, वह निर्धूम भस्म रहित ज्वलन पिंड। विकल विवर्तनों से विरल प्रवर्तनों में श्रमित नमित सा, पश्चिम के व्योम में है आज निरवलंब सा। आहुतियाँ विश्व की अजस्र से लुटाता रहा, सतत सहस्र करमाल से तेज, औज, बल जो वदान्यता कदम्ब सा। अर्थ देखें कि सूर्य का लाल प्रकाश मंद हो गया, अर्थात संध्या हो गई है, जीवन काल की संध्या, महाराणा प्रताप के जीवन की संध्या है, इधर सांध्यकालीन वेला है। <coughs> दोनों को साथ साथ समझते रहे। सूर्यमंडल धूम्र रहित होकर जल रहा है, महाराणा प्रताप का सूर्य, इधर हमारा सूर्य। ऐसा लगता है मानो अनेकों परिवर्तनों के कारण व्याकुल और चक्कर खाने के कारण शांत है। अब वह नत सिर होकर असहाय सा आकाश के पश्चिमी भाग में छिपने जा रहा है। यह सूर्य कभी विश्व की निरंतर आहुतियाँ ग्रहण करता था। वह अपनी हजारों किरणों की माला से कदम्ब वृक्ष के समान तेज, औज और शक्ति का उदारता पूर्वक दान करता रहा है। ये महाराणा प्रताप जैसे सूर्य की बात है। इस पेशोला की प्रतिध्वनि में वो महाराणा प्रताप जैसा अजस्र सूर्य, तेज का पुंज <clears throat> बोल रहा है। पेशोला की ऊर्मियाँ है शांत, घनी छाया में तट चित्र में है चित्रित तरल चित्रकारी से। झोंपड़े खड़े हैं बने शिल्प से विषाद के दग्ध अवसाद से। धूसर जलद खंड भटक पड़े हों जैसे विजन अनंत में। पेशोला की लहरें शांत है। महाराणा प्रताप चिंतित हैं, सोच रहे हैं, अपने आप से कह रहे हैं, पेशोला का पानी सुन रहा है। पेशोला की लहरें शांत हो चली हैं, सांध्यकालीन वेला है। उन लहरों के ऊपर तट पर खड़े ऊंचे ऊंचे वृक्षों की छाया पड़ रही है। नदी के जल में वृक्ष की छाया पड़ने से ऐसा लगता है मानो वे तरल चित्रकारी से चित्रित किए गए हैं। तट पर अनेक झोंपड़े बने हैं। झोंपड़े दुख से जले हुए विशद खंडहरों के समान प्रतीत हो रहे हैं। उनकी दशा दयनीय है। विशाल तट पर दूर दूर हुई झोपड़ियाँ ऐसी लगती हैं मानो आकाश में धुंधले मेघ खंड बिखर रहे हैं। <clears throat> ये वहां का परिदृश्य रचनाकार खड़ा करता है। कालिमा बिखरती है संध्या के कलंक से, दुंदुभी मृदंग तूर्य शांत स्तब्ध मौन है, फिर भी पुकार सी है गूंज रही व्योम में, कौन लेगा भार यह, कौन विचलेगा नहीं।
महाराणा प्रताप ये सोच रहे हैं कि इस भार को कौन ले पाएगा, किसको ये भार सहन होगा, कौन विचलन की वेला में नहीं आएगा। मेरे बाद में कालिमा बिखरती, कवि कहता है कि जैसे जैसे सूर्य डूबता जा रहा है, महाराणा प्रताप जैसे जैसे वृद्ध हो रहे हैं, शक्ति क्षीण हो रहे हैं, पृथ्वी पर वैसे वैसे अंधकार बढ़ता जा रहा है। मुगलों का आतंक, उनका अंधेरा, उनका अन्याय बढ़ता चला जा रहा है। यह अंधकार संध्या के समान सुनहरे तथा सुंदर वातावरण के लिए कलंक के समान है। इस समय दुंदुभी, मृदंग, सूर्य आदि वाद्य यंत्रों की ध्वनि शांत है, अर्थात कहीं से कोई आवाज नहीं आ रही है। इससे हर जगह मौन छाया हुआ है। इस स्तब्ध तथा मौन वातावरण को भंग करती हुई एक पुकार संपूर्ण वातावरण में गूंज रही है। इस मौन वातावरण में पेशोला के तट पर महाराणा प्रताप का स्वर गूंज रहा है और वो अब मेवाड़ छोड़कर जा रहे हैं। उनका उत्तरदायित्व कौन संभालेगा? अब कौन व्यक्ति है जो कठिन समय में भी विचलित नहीं होगा और महाराणा प्रताप की तरह बप्पा रावल की संतान की जो परंपरा रही है, मेवाड़ की गद्दी का जो स्वाभिमान रहा है, उस स्वाभिमान पर अडिग रूप से बिना विचलित हुए कौन चल पाएगा? इस सिंहासन को कौन संभालेगा? धर्म के लिए, स्वाभिमान के लिए, मेवाड़ की आन बान और शान के लिए कौन आगे बढ़ करके आएगा? इस दायित्व को कौन निर्वाहित करेगा? यह आवाज महाराणा प्रताप के मुंह से निकल रही है। पेशोला की लहरें, पेशोला का पानी उनको सुन रहा है। दुर्बलता इस अस्थिमांस की ठोंक कर लोह से, परख कर वज्र से, प्रलयोल्का खंड से के निकस पर कसकर चूर्ण अस्थिपुंज सा हंसेगा अट्टहास कौन। साधना पिशाचों की बिखर चूर चूर होके धूल सी उड़ेगी किस दृप्त फुत्कार से। कवि कहता है कि इस गूंजती हुई पुकार, महाराणा प्रताप के मुंह से निकली हुई ये पुकार पूछ रही है कि इस अस्थिमांस के व्यक्तित्व की दुर्बलता पर कौन अट्टहास करेगा। अर्थात वृद्धावस्था की दुर्बलता के कारण इस मेवाड़ का त्याग कर रहे हैं। अब उनके स्थान पर कौन व्यक्ति है जो लोहे से ठोक, वज्र से परख कर, प्रलयकालीन उल्का के खंडों की कसौटी पर कसकर अपनी हड्डियों की चूर्ण राशि पर हंसते हुए इसकी रक्षा का भार लेगा। ऐसा कौन व्यक्ति होगा जिसकी क्रोधाग्नि के में दर्प जैसी फुत्कार से राक्षसों की साधना को चूर चूर कर देगा, अर्थात उनके षड्यंत्रों को नष्ट कर देगा, मुगलिया सल्तनत के सूर्य को मेवाड़ में चमकने नहीं देगा। ऐसा सीना तान करके कौन सामने बढ़ेगा? <clears throat> उसकी प्रतीक्षा महाराणा प्रताप को है। वो चिंतन कर रहे हैं, कौन लेगा भार यह जीवित है कौन।
श्वासों का भार ढोने में जीवन नहीं समझते महाराणा प्रताप। वह कहते हैं जो स्वाभिमान की रक्षा के लिए मर जाए, मर करके अमर होने का हुनर जो रखता है, उसी को ज़िंदा मानते हैं। कौन लेगा भार यह जीवित है कौन? सांस चलती है किसकी? कहता है कौन ऊँची छाती कर, मैं हूँ मैं हूँ मेवाड़ में। अरावली संग सा समुन्नत सिर किसका? बोलो, कोई बोलो, अरे क्या तुम सब मृत हो? महाराणा प्रताप मेवाड़ के कण कण से पूछ रहे हैं, तृण तृण से पूछ रहे हैं, कौन लेगा भार यह जीवित है कौन? महाराणा प्रताप की प्रतिध्वनि पुकार पुकार कर कह रही है कि उसके स्थान पर कौन उसका उत्तरदायी होकर के आज़ादी संबंधी दायित्व का निर्वाह करेगा। सच्चे अर्थों में आज मेवाड़ में कौन जीवित है, किसकी सांस चल रही है, किसमें साहस और स्वाभिमान ज़िंदा है? भाव है कि कौन जीवित व्यक्ति है जो साहस पूर्वक आकर यह कह सके कि अब मेवाड़ की रक्षा वह करेगा। अरावली की भांति कौन अपना सर ऊँचा करके यह कह सकता है कि देश की स्वतंत्रता को वह झुकने नहीं देगा। बोलो, कोई तो बोलो, महाराणा प्रताप बार बार कहते हैं, अरे कोई तो बोल करके मुझे विश्वास दिलाओ, क्या तुम सब मृत हो गए हो? तुम्हारी साँसें शिराएँ जम चुकी हैं, खून जम चुका है, तुम्हारी शिराओं में खून नहीं दौड़ रहा है। बप्पा रावल की इस धरती पर क्या कोई ऐसा मुझे विश्वास दिलाने वाला नहीं कि जो हमारी परंपरा को फिर से आगे बढ़ा सके? आह, इस खेवा की कौन थमता है पतवार ऐसे अंधेरे में? अंधकार पारावार गहन नियत सा उमड़ रहा है, ज्योति रेखा ही निक्षुब्ध हो, खींच ले चला है काल धीवर अनंत में, सांस सिफरी सी अटकी है किसी आशा में। पुकार उठ रही है कि आह, इस विकट परिस्थिति में आज कोई भी ऐसा व्यक्ति दिखाई नहीं दे रहा है जो इस देश की नौका को खेने का भार उठा सके। क्या कोई इस देश की पतवार नहीं थामेगा? वास्तव में चारों ओर अंधकार ही अंधकार फैलता चला जा रहा है। महाराणा प्रताप सोचते हैं यह अंधकार का सागर प्रतिक्षण गहरा होता जा रहा है। वह सब नियति का निष्ठुर खेल है जिसके कारण कोई भी इस देश की पतवार थामने को तैयार नज़र नहीं आ रहा है। इस कारण निराशा की रेखाएँ भयंकर होती जा रही है। प्रताप का मन इसलिए अधिक चिंतित हो और दुखी है क्योंकि उसे कोई शक्तिशाली उत्तराधिकारी प्राप्त नहीं है। इस कारण मेवाड़ की रक्षा संबंधी उसकी समस्त आशाएँ धूमिल होती चली जा रही है। कवि कहता है कि मृत्यु रूपी मछुआ महाराणा प्रताप को अनंत मृत्युलोक की ओर खींच कर ले जा रहा है, परंतु उसकी सांस मछली की भांति इसी आशा में अटकी हुई है कि शायद कोई उत्तराधिकारी के रूप में कह दें कि मेवाड़ की रक्षा का भार वह उठाएगा। वो मछली मछुए के जाल में फंस करके धीरे धीरे दूर होते हुए भी आशा रखती है कि इस पानी में से कोई तो आवाज़ आएगी मुझे ये विश्वास दिलाने के लिए कि आज के बाद भी इस पानी में इसी तरह से स्वाभिमान की लहरें उठेंगी। आज भी पेशोला के तरल जलमंडल में वही शब्द घूमता सा गूंजता विकल है। आज भी पेशोला के तरल जल मंडलों में वही शब्द घूमता सा गूंजता विकल है, किंतु वह ध्वनि कहाँ गौरव की काया पड़ी माया है प्रताप की, वही मेवाड़ किंतु आज प्रतिध्वनि कहाँ है। महाराणा प्रताप के निराशा भरे शब्द आज भी पेशोला के जल चक्र में घूम रहे हैं। आज भी उनके शब्दों की व्याकुल ध्वनियाँ जब भंवरों में चक्कर काट रही है, किंतु इस गौरवशाली मेवाड़ दुर्ग में जो प्रताप का निजी धन था, उसके शब्दों की गूंज नहीं है। भाव यह है कि मेवाड़ दुर्ग के प्रकोष्ठों में विलासिता के कारण महाराणा के शब्द भी खो गए हैं, जबकि पेशोला के जल पर आज भी वे तरल रूप में तैर रहे हैं। उसमें उठने वाली भंवरें प्रताप की व्याकुल ध्वनियों को गूंज की प्रतीक बनी हुई है। आज भी पेशोला की प्रतिध्वनियाँ हमें बार बार कह रही है कि महाराणा प्रताप शौर्य के प्रतिनायक के रूप में इस धरती में स्वाभिमान को ज़िंदा रखना चाहते थे। विशेष के रूप में हमारे विद्यार्थी इस कविता का संदेश लिख सकते हैं। पेशोला की प्रतिध्वनि शीर्षक आख्यान गीत में कवि ने महाराणा प्रताप के माध्यम से भारतीय गौरव के ऐतिहासिक दस्तावेज़ के एक प्रश्न को खोला है तथा शौर्य, पराक्रम, त्याग और बलिदान को देशवासियों के सम्मुख रखकर उन्हें जगाने का प्रयास किया है। इसमें कवि भारतीय इतिहास के गौरवमयी स्वनाम धन्य योद्धा और वीर महाराणा प्रताप का स्मरण कर देश की वर्तमान दयनीय अवस्था पर आँसू बहाता है। प्रस्तुत कविता में मेवाड़ की गौरव गाथा सांकेतिक है। प्रताप के देश पर आज संकट के मेघ मंडरा रहे हैं, उन्हें पुनः प्रताप जैसे युद्ध वीर की आवश्यकता है। आज इस वीर भूमि से वीरता कहाँ चली गई है, कवि को ये पीड़ा है। आज तो चारों ओर स्तब्धता और शून्यता का वातावरण फैला हुआ है। हर जगह संध्या के कलंक की कालिमा उतरी हुई है। पेशोला की ऊर्मियाँ शांत हैं, झोंपड़े विषाद के शिल्प से बने दग्ध अवसाद के सदृश खड़े हैं। प्रकृति ने भी उदासी की चादर ओढ़ ली है। कवि प्रश्न करता है कि अस्थि मांस की दुर्बलता लेकर इस मेवाड़ में कौन ऐसा है जो छाती ऊँची करके ये कह सके कि लोहे के ठोंक कर और वज्र से परीक्षा कर ये परख लिया जाए कि वह क्या वह पिशाचों की लीला को बिखेर कर चूर चूर कर देगा और उन्हें धूल सा उड़ा देगा। कवि पुनः प्रश्न करता है, कोई बोलता क्यों नहीं? क्या सब मर गए हैं? मृत सदृश हो गए हैं।
क्या इस अंधड़ में, अंधकार के सागर में कोई पतवार थामने वाला नहीं है? कवि की आशा उसी की खोज में क्षीण ज्योति के लिए क्षुब्ध होकर अटकी है, लेकिन कवि अंत में पुनः दुत्कार भरा आत्मीय संबोधन कर पूछता है कि गौरव की काया पड़ी माया है प्रताप की, वही मेवाड़, किंतु आज प्रतिध्वनि कहाँ है? वस्तुतः आज गौरवशाली प्रताप की प्रतिध्वनि भी सुनाई नहीं देती है। इस प्रकार प्रस्तुत कविता में कवि ने जो मातृभूमि की दुर्दशा का चित्रण कर पराधीन भारत के नवयुवकों को भारतीय राष्ट्रीय भावना से उद्वेलित करने की कोशिश की है, यह कविता प्रसाद जी की राष्ट्रीयता तथा देश प्रेम का सशक्त ज्वलंत उदाहरण है। इसके द्वारा कवि ने ब्रिटिश शासन की अधीनता से देश को मुक्त कराने का भी सराहनीय प्रयास किया। ये अंग्रेज़ों के अधीन भारत के समय लिखी गई कविता है, जो मुगलों और राजपूतों के बीच के स्वाभिमान की उस लड़ाई को संकेतित करते हुए हिंदुस्तान के एक एक व्यक्ति को ब्रिटिश राज के खिलाफ खड़ा करने का प्रयास करती हुई रचना है, जो हिंदुस्तान के व्यक्तियों को स्वाभिमान की परंपरा याद दिलाते हुए आज भी ये कविता अपने पूर्ण स्वर के साथ में ज़िंदा है। आज भी हमें आवश्यकता है बेरोजगारी से लड़ने की, बेकारी से लड़ने की, भ्रष्टाचार से लड़ने की। हिंदुस्तान का वो नेकी का सूरज ज़िंदा रहे, हिंदुस्तान की सदाशयता ज़िंदा रहे, हिंदुस्तान की मानवीयता ज़िंदा रहे, हिंदुस्तान के व्यक्ति के भीतर वसुधैव कुटुंबकम का भाव ज़िंदा रहे, मानवता का, करुणा का, दया का, क्षमा का वो हमारा दृष्टिकोण ज़िंदा रहे, ऐसा प्रयास इन कविताओं के माध्यम से किया गया है। पुनः पुनः आपके प्रति कृतज्ञता, धन्यवाद। हम किसी अन्य कविता के साथ अगली कक्षा में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही।